हे गाइस, तो आज मैं आपको बताने वाला हूँ कि आप
Realme GT 7 Pro में।
always on display को कैसे इनेबल कर सकते हैं। तो चलिए वीडियो स्टार्ट करते हैं। गाइस सबसे पहले आपको फ़ोन की सेटिंग्स में चले जाना है। सेटिंग्स में जाने के बाद गाइस आपको एक ऑप्शन देखने को मिलेगा यहाँ पर वॉलपेपर्स एंड स्टाइल, आपको इस पर क्लिक कर देना है। क्लिक करने के बाद गाइस यहाँ पर ऑप्शन देखने को मिलेगा आपको always on display, तो इस पर आपको क्लिक कर देना है। क्लिक करने के बाद गाइस always on display को यहाँ से आपको इनेबल कर देना है। इनेबल करने के बाद गाइस आपको नीचे एक ऑप्शन देखने को मिलेगा यहाँ पर कॉन्टेक्चुअल इन्फो, तो इस पर आपको क्लिक कर देना है। इस पर क्लिक करने के बाद गाइस यहाँ पर ऑप्शन देखने को मिलेंगे आपको music playback and smart suggestion. आपको म्यूजिक प्लेबैक पे आपको क्लिक करना है। जैसे ही गाइस आप इस पर क्लिक करेंगे तो यहाँ पर म्यूजिक इन्फो का एक ऑप्शन देखने को मिल जाएगा। इसको आप यहाँ से इनेबल कर सकते हैं। अगर आप कोई म्यूजिक सुनते हैं तो ये always on display पर भी देखने को मिल जाएगा। उसके बाद गाइस आप सपोर्टेड ऐप्स में जाएंगे तो यहाँ पर आपको देखने को मिल जाएगा स्पॉटिफाई, स्विगी एंड जोमेटो। तो इन ऐप्स की भी इंफॉर्मेशन आप अपने always on display पर देख सकते हैं। इसके बाद गाइस आप बैक आएंगे तो यहाँ पर मोर डिस्प्ले सेटिंग्स का एक ऑप्शन देखने को मिल जाएगा। इस पर आपको क्लिक करना है। क्लिक करने के बाद गाइस यहाँ पर तीन ऑप्शन देखने को मिलेंगे आपको, display mode, info and new notification. तो यहाँ पर आप डिस्प्ले मोड पर जैसे क्लिक करेंगे तो यहाँ पर आपको तीन ऑप्शन देखने को मिल जाते हैं, power saving, schedule and all day. अगर ऑल डे रखना चाहते हैं तो ऑल डे पे सेलेक्ट कर सकते हैं। इसके बाद गाइज आपको ऑप्शन देखने को मिल जाता है इन्फो का, तो इन्फो पे आप क्लिक करेंगे तो यहाँ पर time, date, battery and notification के ऑप्शन देखने को मिल जाते हैं। तो आप अपने हिसाब से इनको इनेबल और डिसेबल कर सकते हैं। इसके बाद तीसरा ऑप्शन आपको न्यू नोटिफिकेशन का दिख जाता है। अगर कोई भी नया नोटिफिकेशन आपके फ़ोन पर आता है तो ये आपको always on display पर ही देखने को मिल जाएगा। उसके बाद गाइस वापस आएंगे तो यहाँ पर आपको काफ़ी सारे always on display के नए नए स्टाइल्स दिख जाएंगे, तो आप अपने हिसाब से इनको सेट कर सकते हैं। Custom patterns, canvas, text, text and images, तो काफ़ी सारे आपको स्टाइल्स देखने को मिल जाएंगे यहाँ पर। जैसे अगर कस्टम्स पे आप क्लिक करेंगे तो आप अपना स्टाइल क्रिएट कर सकते हैं यहाँ पर और उसको always on display पर सेट कर सकते हैं। इसके बाद गाइस आप अगर टेक्स्ट में जाएंगे तो टेक्स्ट में जाने के बाद गाइस आप कुछ भी टाइप करके always on display पर सेट कर सकते हैं। आप इसका कलर भी चेंज कर पाएंगे और always on display पर इसको सेट कर सकते हैं। इसके बाद गाइस आपको टेक्स्ट एंड इमेज का ऑप्शन देखने को मिल जाता है। इस पर आप क्लिक करेंगे तो आप कोई भी इमेज आपकी गैलरी की वो आप अपने always on display पर सेट कर पाएंगे। जैसे कि मैं एक इमेज सेट कर लेता हूँ यहाँ से। इमेज सेट करने के बाद गाइस यहाँ से आप इसके कॉर्नर्स को भी सेट कर सकते हैं। स्क्वायर रखना है या फिर राउंड रखना है तो आप अपने हिसाब से इसको सेट कर सकते हैं। एंड नीचे इमेज ब्लर का भी ऑप्शन देखने को मिल जाता है। उसके बाद गाइज आप टेक्स्ट का भी कलर चेंज कर पाएंगे यहाँ पर, और गाइज इसको आप अपने always on display पर सेट कर सकते हैं। इसके बाद गाइज आपको कैनवस का एक ऑप्शन देखने को मिलता है यहाँ पर, और ये काफ़ी कूल लगता है। मैं आपको दिखा देता हूँ ये कैसे काम करता है। इस पर आपको क्लिक करना है। इस पर जैसे ही आप क्लिक करेंगे तो यहाँ पर ये इमेज सेलेक्ट करने के लिए बोल रहा है, आप कोई भी इमेज सेलेक्ट कर लेनी है। जैसे कि मैंने ये इमेज सेलेक्ट कर ली है।
इसके बाद ये वर्किंग कर रहा है इस पर। कुछ देर बाद गाइस कुछ इस तरह का इफेक्ट आपको देखने को मिल जाएगा। यहाँ से आप इसका कलर चेंज कर सकते हैं, आप अपने हिसाब से इसको सेट कर सकते हैं। सेट करने के बाद गाइस आपको नेक्स्ट पे क्लिक करना है। जैसे ही नेक्स्ट पे क्लिक करेंगे तो कुछ इस तरह का आपको always on display पर इफेक्ट देखने को मिल जाएगा। जैसे गाइस आप अपने फ़ोन को अनलॉक करेंगे तो कुछ इस तरह का इफेक्ट देखने को मिल जाता है। तो ये काफ़ी कूल लगता है। और इसके बाद आप नीचे आएंगे तो आपको एक नया ऑप्शन देखने को मिल जाता है, कार्बन फुटप्रिंट्स। जैसे ही आप इस पर क्लिक करेंगे तो आपको यहाँ पर तीन नए नए स्टाइल्स देखने को मिल जाएंगे। तो आप अपने हिसाब से इनको सेट कर सकते हैं। एंड गाइज ये आपको एनिमेशन के साथ देखने को मिल जाते हैं, तो काफ़ी कूल लगते हैं ये always on display पर। तो I hope guys आपको वीडियो पसंद आया होगा। अगर पसंद आया तो प्लीज़ वीडियो को लाइक कर देना, दोस्तों के साथ शेयर कर देना, और अगर नए हो तो चैनल को Subscribe जरूर कर देना। मैं मिलता हूँ आपको नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए कीप स्माइलिंग।